Hi friends, welcome to Gyan Ka Adda YouTube channel. आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे बहरेपन के बारे में। आज का ये जो टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहरापन की समस्या क्यों होती है, क्या कारण है बहरेपन के, क्या-क्या लक्षण और क्या-क्या उपाय होते हैं बहरेपन के, यानी कि कम सुनाई देना भी एक प्रकार की बीमारी है। भारत में सैंतालीस करोड़ बहरे आदमी, आवाज नापने का तरीका, कारण, लक्षण और उपाय, इन सभी टॉपिक के ऊपर हम आज डिस्कस करने वाले हैं। बहरेपन का शिकारी जो है ये बच्चे भी होते हैं और बड़े भी होते हैं। आखिरकार क्या कारण है कि बहरेपन की समस्या उत्पन्न हो जाती है? कम उम्र में ही सुनने की अक्षमता प्रभावित हो रही है। smart phone से लेकर music system तक चारों ओर फैला शोर इसका प्रमुख कारण है। आजकल आप देखते होंगे कि हर जगह टीवी और smart phone की उपलब्धता के कारण हर एक बच्चा, हर एक आदमी के हाथ में टीवी और smart phone है। इसकी वजह से जो music system जो बजते हैं ऊंची आवाज़ में, इस इनसे चारों ओर जो ध्वनि प्रदूषण होता है, इसकी वजह से ये बहुत बड़ा मुख्य कारण है बहरेपन का। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार सैंतालीस करोड़ लोग इससे ग्रसित हैं। दो हज़ार पचास तक हर चार में से एक व्यक्ति कम सुनाई देने की समस्या से ग्रसित होगा। दो हज़ार पचास के आंकड़ों के अनुसार, डब्ल्यू एच ओ के जो आंकड़े हैं उनके अनुसार दो हज़ार पचास में हर चार में से एक व्यक्ति कम सुनाई देने की समस्या से ग्रसित होगा। विश्व में सौ करोड़ युवा व किशोरों को यह परेशानी हो सकती है और बहुत बड़ी घातक बीमारी का रूप ले सकती है। श्रवण शक्ति होती है प्रभावित। कान में सूक्ष्म संरचनाएं पाई जाती हैं जिससे सुनाई देता है, लेकिन तेज आवाज से कार्य प्रणाली पर असर पड़ता है और संवेदी कोशिकाएं ग्रसित हो जाती हैं, अर्थात उनको नुकसान होता है। बात करते हैं कि बहरेपन के शुरुआती लक्षण क्या हैं, किन लक्षणों से आप पता लगा सकते हैं शुरुआती जो स्टेप जो होती हैं उसमें कि बहरेपन के आप शिकारी हो रहे हैं। शुरुआत में कुछ घंटों तक कम सुनाई देना, सीटी की आवाज़ आना कानों में, ठीक से सुनाई न देना, गैजेट्स की आवाज़ तेज करने की जरूरत पड़ना, भीड़ भाड़ वाली जगहों पर आवाज़ समझने में परेशानी होना, चिड़चिड़ापन, सिरदर्द, ये जो लक्षण हैं ये बहरेपन के हो सकते हैं। एक बार दोबारा देखिएगा, बहरेपन के शुरुआती लक्षण कौन-कौन से होते हैं। शुरुआत में कुछ घंटों तक कम सुनाई देने की यदि आपको समस्या हो रही है तो भी आप बहरेपन के शिकारी हो सकते हैं। या सीटी की आवाज़ आना, ठीक से सुनाई नहीं देना, गैजेट्स की आवाज़ तेज करने की जरूरत पड़ना, भीड़ भाड़ वाली जगहों पर आवाज़ समझने में परेशानी होना या फिर चिड़चिड़ापन और सिरदर्द की यदि आपको समस्या रहती है तो भी आप बहरेपन के शिकारी हो सकते हैं।
पिचासी डीबी आठ घंटे तक सुरक्षित। आवाज़ का स्तर नापने के लिए डेसिबल यूनिट इस्तेमाल की जाती है। ये चीज़ आप याद रखिएगा कि आवाज़ नापने का जो यंत्र या पैमाना जो होता है उसको क्या कहते हैं? डेसिबल। आवाज़ नापने की जो इकाई होती है उसको डेसिबल कहा जाता है, अर्थात आवाज़ डेसिबल में नापी जाती है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार पिचासी डेसिबल से कम आवाज़ अधिकतम आठ घंटे तक ही सुरक्षित मानी गई है। इसमें हर तीन डीबी बढ़ोतरी पर सुरक्षित रहने का समय आधा हो जाता है। 140 डीबी आवाज़ बहरा कर सकती है। यदि आप 140 डीबी की आवाज़ आप सुनते हैं तो बहरेपन का शिकार आप हो सकते हैं। बात करते हैं आवाज़ का स्तर क्या होना चाहिए, अर्थात आवाज़ का जो पैमाना है, आवाज़ शोर का जो लेवल है वो क्या होना चाहिए। बात करें 20 डेसिबल की, जब हम फुसफुसाने की जो आवाज़ निकालते हैं या आपस में आपस में कान पास पास करके यदि हम बात करते हैं, जिसको नॉर्मल भाषा में अपन कॉमन भाषा में फुसफुसाना कहते हैं, फुसफुसाने में 20 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। सामान्य जो बातचीत करते हैं इसमें 60 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। वैक्यूम क्लीनर, वॉशिंग मशीन या टॉयलेट फ्लश में पिचहत्तर डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। जब आप वॉशिंग मशीन चलाते हैं या टॉयलेट में आप फ्लश को दबाते हैं तब जो ध्वनि उत्पन्न होती है वो पिचहत्तर डेसिबल होती है। ट्रैफिक का जो शोर होता है ये पिचासी डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। ट्रैफिक में जो ध्वनि उत्पन्न होती है, जो शोर उत्पन्न होता है, कितना होता है? 85 डेसिबल। बाइक, ट्रक व हैंड ड्रिल में पिचानवे डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। डिस्को जहां music system पर music system एक मीटर की दूरी पर हो वहां 100 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। स्पोर्ट्स इवेंट्स स्टीरियो में 105 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। रॉक बैंड कान में चिल्लाना 110 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। रॉक बैंड जो होते हैं या फिर आप डीजे साउंड का नाम आपने सुना होगा, डीजे साउंड या रॉक बैंड में जो ध्वनि उत्पन्न होती है वो होती है 110 डेसिबल। जेट इंजन या टेक ऑफ होना, गन शॉट की आवाज़ आना और पटाखे या बम के धमाके की आवाज़ आना, इसमें 140 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है जो कि खतरनाक होती है, अपने कानों के लिए नुकसानदायक होती है। अब बात करते हैं कि इसके बचाव के क्या-क्या उपाय हो सकते हैं, किन-किन उपाय करके आप इससे बचाव कर सकते हैं, बहरेपन का शिकारी आप नहीं हो सकते।
तेज शोर वाली जगह जाना से बचना चाहिए। सबसे मुख्य जो बचाव है ये वो ये है कि तेज शोर जहाँ होती है उस जगह से आपको अवॉइड ही रहना चाहिए, अर्थात उस जगह पर जाने से बचना चाहिए। मोबाइल या music system कम काम में लें व अनुकूल आवाज़ रखें। मोबाइल या music system का आप उपयोग करते हैं, कम उपयोग करें और ऑलरेडी आप उसका उपयोग करते ही आ रहे हैं तो आप उसको कम आवाज़ में सुनें। तेज शोर के कारण हुए बहरेपन का फिलहाल बचाव ही है, इसका कोई भी उपचार नहीं है, डायरेक्ट इसका कोई भी उपचार नहीं है। दोस्तों, आप मेरे साथ सोशल मीडिया पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और उसके साथ में आप इंस्टाग्राम पर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे दी हुई आईडी पर क्लिक करके या इस लिंक पर आप क्लिक करके आप हमसे जुड़ सकते हैं सोशल मीडिया के थ्रू। फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी आपको मैं ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ नियमित आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ, इसलिए आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो करें, जिस पर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ नियमित आपको मिलती रहेंगी। कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आशा करता हूँ आप और अपना परिवार बिल्कुल स्वस्थ रहें, खुशहाल रहें। जय हिंद, जय भारत।